हेलो स्टूडेंट्स, देखो जैसा कि अपन ने लास्ट लेक्चर में डिस्कस करा था अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में nth term के बेस पे कुछ क्वेश्चन डिस्कस करे थे, ठीक है। अभी अपन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ज़्यादा डिस्कस नहीं करा, शायद ये एक आधा कोई क्वेश्चन था पुराना प्रीवियस ईयर अच्छा था तो वो अपन ने डिस्कस कर लिया था। अब आज अपन बात करेंगे सम ऑफ एन टर्म की बात करेंगे, एपी के sum of n, sum of n term of AP, ये अपन डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर डियर? और इसका फॉर्मूला देखेंगे क्या होता है, उसका प्रूफ भी देख लेंगे ताकि थोड़ा सा आइडिया लगेगी हाँ ऐसा फॉर्मूला होता है। Then उसके बाद उस पर क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे, फिर उसके बाद uh, कुछ वर्ड्स प्रॉब्लम भी बनती है, है ना, सम सम ऑफ टर्म्स वाली ज़्यादा वर्ड्स प्रॉब्लम बनती है। उसके बाद फर्दर अपन फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे तो चैप्टर एंड हो जाएगा। आज नहीं होगा चैप्टर एंड, आज तो अपन सिर्फ सम ऑफ एन टर्म वाला टॉपिक डिस्कस करते हैं, ठीक है। Sum of n term of AP, ठीक है, एपी के एन टर्म का सम। क्लियर डियर? चलो ठीक है, तो चलो देखो sum of AP n term of a इसका होता है, इसको एक और टर्म से लिख रहा हूँ फर्स्ट एन टर्म्स या एन टर्म्स ऑफ एपी, ठीक है। इसको आप फर्स्ट लिखो या नहीं लिखो, चलो यही सही है। इसको अपन एस एन से रिप्रेजेंट करते हैं, किससे dear? S N, capital S N, ठीक है। तो जैसे आपको पता है एपी का पहला टर्म ए होता है, फिर ए प्लस डी होता है, फिर अगला term A plus two D होता है, सो ऑन ऑन अपन करते जाए तो लास्ट टर्म आपका ये रहेगा, एंथ टर्म ये होता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है डियर, इस सभी का अपने को सम करना है कि कितना आएगा, ठीक है। इसको एस एन को एक और सिंपल सा आप लिख लो, फर्स्ट एन टर्म, ठीक है, फर्स्ट एन टर्म मतलब स्टार्टिंग से स्टार्ट कर रहे हैं तब अपन बात कर रहे हैं कि फर्स्ट एन टर्म का सम क्या होने वाला है। कहने का मतलब देखो, इसको और अच्छे से रिप्रेजेंट करूं तो मैं सपोज यहाँ पे लिखता हूं एस एन, तो एस एन क्या होगा डियर, इन सभी का सम, यानी A plus A plus D, ठीक है, plus A plus two D, ठीक है, सो ऑन चलता जाएगा चलता जाएगा, ये आएगा A plus N minus one into D. इन सभी का सम करना है जिसको अपन ने एस एन बोला है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इनका सम निकालना है ना, तो मैं इसको एस एन ही लिख लेता हूँ वापस, ठीक है। अब की बार मैं उल्टा लिख लेता हूँ, जैसे इनका सम निकालना है डियर, तो अपन ने स्टार्टिंग टर्म फर्स्ट लिखा, आप उल्टा भी तो लिख सकते हो, पहला टर्म ये लिख सकते हो, मतलब फर्स्ट ये लिख लिया, मतलब सम इनका करना है, इनको रीअरेंज कर दो तो भी सम पे कोई अफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। तो मैं इसमें क्या करता हूँ, इसमें ये लिख लेता हूँ, प्लस, ठीक है। अब देखो इसका last term n minus one into D था, ये कौन सा था डियर, nth टर्म, ठीक है, लास्ट टर्म ये था। अब सेकेंड लास्ट टर्म क्या होगा, a plus n minus two into D होगा, ऐसा ही कुछ होगा डियर, ठीक है। फिर अगेन अगला टर्म होगा ए प्लस उससे last n minus three into D होगा। ये लास्ट से लिखना स्टार्ट कर रहा हूँ तो ये लास्ट टर्म था, ये आपका सेकेंड लास्ट हो गया, ये फर्स्ट, अ, थर्ड लास्ट हो गया, फिर यहाँ पे एंड में आ जाएगा फर्स्ट टर्म, ठीक है डियर। मैंने ऐसा कुछ इसको लिख लिया, इसको मैं थोड़ा सा अलग कलर से रिप्रेजेंट कर देता हूँ तो थोड़ा सा आपको ठीक ये था। अब मैं क्या करता हूँ डियर, इनको ऐड कर देता हूँ, ठीक है। देखो इन दोनों को ऐड करोगे, एस एन और एस एन ऐड होगा तो टू एस एन बनेगा, ठीक है। चलो अब देखो इनको ऐड करता हूँ, है ना, मैं थोड़ा सा इसको रफली आपको आइडिया दे देता हूँ ऐड करके कैसे होगा, ठीक है। हल्का सा यहाँ पे लिख लेता हूँ, चलो यहाँ कहीं पे भी लिख लेता हूँ, ये रफली बता देता हूँ आपको। देखो इन दोनों को ऐड करोगे, यहाँ पे कुछ गड़बड़ करा है, यहाँ पे प्लस और आएगा, ठीक है, ए प्लस, ठीक है। अब देखो इन दोनों को पहले पहली टर्म, ये पहली टर्म और इसकी पहली टर्म दोनों को ऐड करोगे तो देखो ए ए दो बार आ गए, टू ए हो गए, ठीक है, और ये बचेगा n minus one into D, ठीक है। तो ए दो बार हो गए तो two A plus n minus one into D, ये होगा पहले पहले टर्म का प्लस, ठीक है डियर। इन दोनों का टर्म कर सम करते हैं, इन दोनों का, इन दोनों का, तो ए और ए कितना हो गया, टू ए हो गया, ठीक है सर, प्लस। अब देखो ये है, ये एक डी है, इन दोनों को मैं ऐड करके आपको एक बार बता देता हूँ, A plus D plus A plus n minus two into D, तो ए सम हो गया तो टू ए हो गया, इन दोनों में डी कॉमन ले लो तो यहाँ वन बचेगा, one plus n minus two, है ना। तो यहाँ पे अगेन डियर ये बन जाएगा two A plus D into n minus one, यानी वही बना two A plus n minus one into D, तो ये बनेगा two A plus n minus one into D, ठीक है। ये आपको ज़रूरत नहीं, ये तो ऐसे ही समझाने के लिए आपको बताया हुआ। अब देखो अब अगेन अगला टर्म देखो, देखो अगला टर्म में भी ए और ए, टू ए, ये टू डी है, ये एन माइनस थ्री डी है, एन माइनस थ्री प्लस टू करोगे तो एन माइनस वन डी बन जाएगा, तो अगेन वही बनेगा। तो लास्ट में जाओगे तो लास्ट में भी ऐसा ही होगा, ये ए है और ये, ये, ये हो जाएगा तो two A plus N minus one into D. ठीक है बेटा, देखो सब में ही एन, ये सेम टर्म बन रहा है, two A plus N minus one into D, two A plus N minus one into D, सभी में ये सेम टर्म बन रहा है। अब बताओ ये नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे, ये टोटल कितनी टर्म होगी, यहाँ पे देखो तो टोटल कितनी टर्म होगी, ये एन टर्म्स होगी। क्यों बेटा, आप थोड़ा सा सोचो, थोड़ा सा सोचो एन टर्म क्यों होगी, पहली दूसरी तीसरी एन लास्ट टर्म थी, एंथ टर्म थी, तो एन टर्म ये एन टर्म ये ऐड इन दोनों इन दोनों इन दोनों सबको कराए तो टोटल टर्म कितनी होगी, एन होगी। ठीक है, अब मैं आपको एक बात बताता हूँ। सपोज मेरे पास कोई एक एग्जाम्पल है, जैसे मेरे को ये कर रहा हूँ two plus two plus two plus, ये मैंने कहा टेन टाइम से, कितनी टाइम से, टेन टाइम से, तो मैं क्या करता टू इंटू टेन कर दूँ, यही तो होता है, इनका सम यही होगा, सिंपल सी बात, टू टू टेन टाइम्स आ रहा। यही सपोज मैं बोलता two plus two plus two plus O N times, तो टू इंटू एन कर देते, यही तो होता, ऐसे ही तो करते, ये सिंपल सा लॉजिक है, आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, तो वहीं पे डियर यही था, एस एन इक्वल टू क्या था, two A plus N minus one into D, ठीक है, प्लस है ना, ये जरूरत नहीं है, two A plus N minus one into D है, ठीक है, सो ऑन कितनी बार है, एन टाइम्स, ठीक है, एन टाइम्स आ रहा है, ठीक, यहाँ पे सॉरी टू एस एन था। अब देखो एन एन ये एन टाइम्स हो गया, तो two S N equal to N into जो नंबर है, नंबर यही है, ठीक है डियर, सिंपल सा, ठीक है। तो यहाँ से अब एस एन निकाल दो आप, तो एस एन डियर आपको मिलेगा, S N will be N by two bracket में two A plus N minus one into D, ठीक है, ये आपका एस एन का, ठीक है। इसको एक और फॉर्मूला लिखा जाता है, S N equal to N by two bracket में ए प्लस ए एन, ठीक है, या फिर इसको यही बोला जाता है N by two bracket first term plus last term.
ये लास्ट टर्म ये आ गया डियर। तो ये आपका सिंपल सा फॉर्मूला आ गया है, एकदम सिंपल सा फॉर्मूला है, ये दोनों ऐसे नहीं। अब ये वाला फॉर्मूला कैसा है डियर, इसको मैं ऐसा बोल सकता हूँ, इसको कभी-कभी ए एन की जगह अपन एल से भी रिप्रेजेंट करते हैं, है ना, लास्ट टर्म को एल से भी बोलते हैं ना। इसको यहाँ पे लिख लेता हूँ, first टर्म को ए बोल देता हूँ या लास्ट टर्म को एल। मैं आगे कहीं कहीं यूज़ करूँगा तो एल की एल ही यूज़ कर लेता हूँ लास्ट टर्म को, ठीक है। अब देखो ये फॉर्मूला आया कैसे, ये देखो एस एन इक्वल टू ये है एन बाई टू ब्रैकेट में ए प्लस टू ए को लिख सकता हूँ A plus A plus N minus one into D, ठीक है, S N equal to N by two bracket A plus, ये dear A plus N minus one into D, ये तो लास्ट टर्म यानी एंथ टर्म ही तो होती है, ए एन ही तो होता है, तो ये हो गया, ठीक है, ये बात हो गई, ठीक है। चलो, है ना। अब देखो एक इसमें और बात ध्यान रखना, इसमें एक अपन देखो ये आगे से पहली टर्म और लास्ट से पहली टर्म, इन दोनों का सम किया तो एक कुछ अमाउंट आया, है ना। ये सेकेंड टर्म, ये second last, third term, third last, तो ऐसे अपन ऐड कर ले, मतलब आगे से first और पीछे से first, उन दोनों को ऐड करोगे जो आंसर आएगा ये आता है। सेकेंड और सेकेंड लास्ट को ऐड करोगे तो भी सेम आंसर आएगा। तो इसको मैं थोड़ा सा और अच्छे तरीके से लिखूं तो सपोज मेरी एपी है, ठीक है, एपी का मैं first टर्म ए वन बोल देता हूँ, ए टू बोल देता हूँ, सो ऑन करके मैं, अ, ए थ्री ए एन बोल देता हूँ, ठीक है, ए एन बोल देता हूँ। तो मीन डियर जो first टर्म है और जो लास्ट टर्म है उसका सम, सेकेंड टर्म और second last term, last sorry N minus one है ना, वो third term, third last term, ठीक है, fourth term, fourth last term, ठीक है, तो इनके इक्वल होता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, कभी-कभी यूज भी आ जाता है। और कोई ऐसे छोटे-मोटे रिजल्ट्स होंगे तो आगे डिस्कस कर लिया जाएगा, बट ये रिजल्ट्स हैं जो थोड़े से आपको याद रखने, ठीक है। तो ये सिंपल से आपके, अ, रिजल्ट्स हैं जो आपको याद रखना है। क्लियर डियर? एक और चीज़ बता देता हूँ आपको, एक और अपन चीज़ है कोई डिस्कस करनी पड़ेगी वो भी अपन, ये तो चलो क्वेश्चन है, अपने को बोले कि ऐसा बोला जाता है कि लेट थ्री, ऐसा बोला जाता है sum of three term of AP. मैं उसने बोला कि कोई एपी है उसके तीन टर्म का सम कुछ दिया हुआ है, या बोला गया फोर टर्म का सम दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है। तो अपने को सपोज, अ, एज्यूम करना है, है ना, एज्यूम एन एपी, ठीक है, ठीक है डियर, ठीक है। अब देखो क्या होता है, जैसे सपोज मेरे को बोला गया कि कोई एपी है जिसमें तीन टर्म है, तो मेरे को बोला गया let, uh, three term, three term of AP, ठीक है। मेरे को बोला गया कोई टर्म है वो उसमें तीन टर्म है कोई, अ, एपी के, है ना, उनका कुछ सम दे रखा है, तो अपन थ-, थ्री टर्म है तो पहला ए मान लो, अगला ये मान लो, अगला ये मान लो, ऐसा मान सकते हैं। फोर टर्म होता है, ऐसे फिफ्थ टर्म होता है, ये तो सिंपल तरीका हो गया, ठीक है। बट ये नहीं करते अपन, ठीक है। अपने को बोले, अ, अ, odd number of term, odd number of term, ठीक है। जैसे मेरे को ये बोला गया ऑड नंबर ऑफ टर्म हो तो थ्री, थ्री टर्म्स, तीन टर्म्स बोले अपने को, तो अपन एपी क्या मानेंगे, एपी ये मानेंगे A minus D A A plus D. ऐसा मानने में क्या फ़ायदा हुआ, है ना, अभी मैं क्वेश्चन भी एक डिस्कस करूंगा। तो ऐसा मानने से फ़ायदा ये हुआ कि इन तीनों का सम करूंगा तो, तो डी डी खत्म ही हो जाएगा, ठीक है। अब मेरे को बताओ इसका जो कॉमन डिफरेंस है, इसका जो सी डी है कॉमन डिफरेंस वो कितना है डियर, डी है। इसमें से ये माइनस करो तो डी आएगा, ठीक है। वही सपोज मेरे को बोलता फाइव टर्म्स है, ठीक है, तो मैं ये एज्यूम कर लेता, ए बीच में ले लो, एक आगे बढ़ा दो, एक और आगे बढ़ा दो, सिमिलरली दो पीछे दबा-, बढ़ा दो, A minus D A minus A minus two D, ठीक है। ये होगी आपकी फाइव टर्म की एपी, ठीक है। सिमिलरली सेवन टर्म में बोलता है A A plus D A minus D, है ना। तो ऐसे अपन एज्यूम कर लेते, तो ये अपना, अ, एपी एज्यूम कर लेते जब एन क्या हो, ऑड हो, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे बोले इवन नंबर ऑफ टर्म हो, ठीक है डियर, तो उस क्वेश्चन में उस टाइप वाले उसके लिए अपन क्या करना है, सपोज मेरे को बोला गया कि टू टर्म्स, तो जनरली नहीं बोलता मैं, सपोज फोर टर्म्स ले लेता हूँ, टू टर्म्स भी वैसे ही रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो उस केस में ये मानते dear A plus D A plus three D, ठीक है, और A minus D, A minus three D, ठीक है। एक्चुअल में मिडल की ये दो टर्म माननी पड़ती है, ठीक है, ये दो टर्म माननी पड़ती है, क्योंकि जब ऑड टर्म होता है तो बीच में एक जने ही होता है, इवन होता है तो बीच में दो जने होते हैं, तो मिडल में दो जने होंगे तो मैं ये ऐसा मानूँगा। अब देखो इन दोनों का जब डिफरेंस करोगे ना तो टू डी आएगा, तो इस केस में जो कॉमन डिफरेंस होता है ना वो टू डी होता है, ध्यान रखना है ना थोड़ा सा, कॉमन डिफरेंस टू डी के इक्वल है। इवन यहाँ पे जो डी है ना कॉमन डिफरेंस को नहीं बता रहा इसके लिए, या तो अपन एक्स मान लो या वाई मान लो, ऐसा मान लो तो भी चलेगा, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसा मान लो ना, इसमें और बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए अपन ऐसा करते हैं ना, इसको एक्स ही मान लेते हैं, ठीक है, ए प्लस एक्स मान लो, ठीक है। Similarly A minus X, A minus two X, A plus X, A plus two X, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी आप चेंज कर लो तो उससे थोड़ा सा आसान रहेगा समझने के लिए, ठीक है। एक्स, सॉरी, आप चाहो तो डी लिख सकते हो, बट मैं डी को डिफ्रेंशिएट करने के लिए ऐसा लिखा, क्योंकि बच्चे के दिमाग में ये रहता है कि डी कॉमन डिफरेंस, बट इसमें डी नहीं होता है, तो वो ये ऐसे लिख लो। इसका कॉमन डिफरेंस क्या है, sorry two X, two X. अब यही सपोज मेरे को बोलता है सिक्स टर्म से, ठीक है डियर, तो देखो बीच में तो वही रहने वाला है, यही A minus X, A plus X, अब आगे बढ़ाते जाओ, A plus three X, A plus five X, दो दो टू टू एक्स का डिफरेंस करते जाओ, A minus three X, A minus five X, तो देख लो टोटल सिक्स टर्म होगी। अब देखो इसमें भी यही फायदा हो रहा है कि सम करने पे ये एक्स एक्स कट जाएगा तो ए बचेगा सिंपल, तो ए को कैलकुलेट करना आसान होगा। अभी मैं क्वेश्चन भी डिस्कस करूंगा, तो ये होप आपको बात समझ में आई होगी। ऑड नंबर ऑफ टर्म हो, इवन ऑफ नंबर टर्म हो, तो अपने को एज्यूम एंड एपी अपने को एज्यूम करनी है तो ऐसी करनी है। ये वाले अपन अवॉइड करते हैं क्योंकि इनको ऐसा नहीं है कि ये करोगे तो आंसर नहीं है, आंसर आएगा, हल्की कैलकुलेशन बढ़ जाएगी हल्की सी, इसमें कैलकुलेशन आपकी कम हो जाएगी। क्लियर? पहला मैं क्वेश्चन इसी के बेस पे एक लेता हूँ क्वेश्चन। हम्म, चलो देखो एक ये क्वेश्चन है, इसी, इसी टाइप का क्वेश्चन पहले मैं ले लेता हूँ। हम्म, ये रहा।
अब देखो इसमें ये बोला गया है, अपन सपोज सिंपल तरीके से करते हैं, इसने बोला कि थ्री टर्म ऑफ एपी, ठीक है dear, three term of, three term of AP, तो अपन एपी अपन एज्यूम कर लेते हैं A, A plus D, A plus two D, ठीक है, ऐसा ही होता है। अब बोला कि इनका सम 15 है, तो आपने सम 15 कर दिया, तो सम करोगे तो ए ए ए थ्री ए हो जाएगा और डी डी यानी थ्री डी इक्वल टू कितना आ जाएगा 15, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा dear A plus D equal to 5, ठीक है। अब क्या बोला है, sum of square of any two stream, तो A square plus A plus two D का स्क्वायर विल बी 58। अब ये इक्वेशन सॉल्व करोगे तो ये यहाँ A square plus A square plus four D square plus four D four A D equal to fifty eight. अब यहाँ पे डियर आ जाएगा 2 से पूरे को उड़ा दो तो ये बनेगा A square plus two D square plus two A D equal to fifty two का एट का आधा ट्वेंटी नाइन, ऐसा कुछ बनेगा। अब यहाँ पे क्या होगा डियर, ए या डी में से वैल्यू पुट करो, फिर क्वाड्रेटिक बनेगी, फिर उसको सॉल्व करना पड़ेगा। आप कर सकते हो, आंसर आएगा। मैं तो वो फॉलो नहीं करता, मेरे को बोलेगा ना तो लेट ए पी, ए पी मैं ऐसे ही मानूंगा, A minus D A A plus D. क्यों मानी? क्योंकि इसने थ्री टर्म बोले तो थ्री टर्म मैंने ये एज्यूम कर दिया। अब इसमें फायदा क्या हुआ, जब भी ऐसा क्वेश्चन बोलता है थ्री टर्म ऑफ ए पी या फाइव टर्म ऑफ ए पी, तो उसमें एक चीज हमेशा देगा, हुज सम इज दिस, ये उसका की पॉइंट रहने वाला, ये देगा ही। अब मैं इनका सम कर देता हूँ, A minus D plus A plus A plus D equal to fifteen dear. तो ये डी डी तो उड़ गया, अरे ए डायरेक्ट आंसर आ गया फाइव, ए की वैल्यू फाइव आ गई, ठीक है। अब देखो मतलब यहाँ पे दो वेरिएबल है बट एक वेरिएबल तो सीधा ही निकल गया। अब बोला फर्स्ट और लास्ट का स्क्वायर कर दो, ए माइनस डी का square plus A plus D का square will be equal to fifty eight बोला है, कर दिया अपन ने। A square minus two A D plus D square plus A square plus two A D plus two A D plus D square equal to fifty eight. A two A D से टू, ए टू ए डी से टू ए डी कट गया, नहीं भी करता तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि बेटा इस इक्वेशन में अपने पास एक ही वेरिएबल है, दोनों वेरिएबल नहीं है। ए तो फाइव, फाइव निकल चुका है, तो यहाँ निकल दो two A square plus two D square equal to fifty eight, ठीक है। ये टू टू काट दो तो ये ट्वेंटी नाइन बनेगा। अब ए की वैल्यू रखोगे तो आएगा twenty five plus D square equal to twenty nine, तो D square equal to twenty five, तो डी डी आ जाएगा, सॉरी ट्वेंटी फाइव नहीं, D square equal to four, तो डी की वैल्यू दो आ जाएगी, प्लस माइनस टू।
plus minus two, है ना। अब देखो सपोज मैंने तीन टर्म मानी थी, A minus D, A, A plus D, A की वैल्यू तो फाइव आ गई, फाइव माइनस डी, फाइव और फाइव प्लस डी। अब तीन टर्म, अब डी इक्वल टू टू ले लो, टू पुट करोगे तो ये आ जाएगा फाइव माइनस टू यानी थ्री, फाइव और seven. Suppose D equal to minus two put करोगे तो ये डियर आएगा सेवन फाइव थ्री। तो कोई फर्क नहीं पड़ा है, वो तीनों नंबर सेम ही आएंगे। तो हमेशा ऐसा हो सकता है कि दो डिफरेंट वैल्यू मिले, बट आप जब एपी में पुट करोगे जो आपकी एज्यूम करी हुई है तो बड़े आसानी से निकल जाएगा। क्लियर डियर? क्वेश्चन बड़ा आसान है, ये जो मैंने ट्रिक बताई है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल कर लेती है। इफ आप इसको सॉल्व करोगे तो इससे बहुत लॉन्ग मेथड बन जाएगा, इससे सॉल्व करोगे तो ए फटाफट आ गया, डी भी देखो फटाफट आ गया, है ना। इसमें होगा तो एक बार क्वाड्रेटिक बन जाएगी तो सॉल्व कर देना, वो भी आसान रहेगा। अब यहाँ पे क्या होगा दिक्कत, जनरली इसमें बनेगी नहीं ऐसी, है ना, मोस्टली केसेस में बन भी सकती है। यहाँ पे क्या, यहाँ पहले ए की वैल्यू पुट करो, फिर बड़ा सा एक्सप्रेशन बनेगा, फिर उसको कैलकुलेट, फिर क्वाड्रेटिक बनेगी, फिर सॉल्व करो, तब आएगा आंसर। ठीक है, तो थोड़ा सा डिफिकल्ट बन जाता है। क्लियर डियर? ठीक है, तो ये आपका एक सिंपल सा इस क्वेश्चन, ये पीछे डाला था बट मेरे को ये लगा ये जब थ्योरी आपको पढ़ाई दी इस फॉर्मूले पे बेस पे अभी क्वेश्चन अपन ने नहीं करे इस वाले फॉर्मूले, ठीक है, वो अभी अपन डिस्कस कर लेते हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये वाला सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन। इसने बोला है कि सम ऑफ ट्वेंटी टर्म का, तो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है dear, N by two bracket two A plus N minus one into D. ठीक है डियर। अब आप बोलोगे सर आप first sum A plus A N वाला फॉर्मूला क्यों नहीं लगाया? ए प्लस ए एन वाला तभी लगाते हैं जब आ, उसकी रिक्वायरमेंट हो। अभी तो अपने को वो रिक्वायरमेंट है ही नहीं है, तो क्यों दिमाग लगा रहे हैं अपन ज़्यादा। ठीक है, अपन फर्स्ट और लास्ट टर्म वाला कब लगाएंगे वो भी अपन क्वेश्चन आएगा तब देख लेंगे, बट जनरली अपने को ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल फॉर्मूले से अपना काम बन रहे तो वहाँ ए एन वाले फॉर्मूले में ज़बरदस्ती जाके क्यों फंसूँ। क्लियर? चलो यहाँ पे देखो फर्स्ट टर्म आपकी डियर वन है, डी निकालोगे तो फोर माइनस वन यानी थ्री आ गया, है ना। तो आप यहाँ पे पुट कर दो तो S N equal to N, S N नहीं निकालना, आपको निकालना एस ट्वेंटी, तो twenty by two bracket two into A one plus twenty one minus one into D three, ठीक है, ten into two plus nineteen into three fifty seven, तो ये डियर हो जाएगा fifty nine, fifty nine into five ninety, ये आपका आंसर है।
ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है डियर, ये आपका आंसर मिल गया फाइनाइट। ठीक है, तो सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको एपी का सम पूछा था तो आपने वैल्यू पुट करके निकाल दी। क्लियर? हम्म, अगला क्वेश्चन, ये भी आसान सा क्वेश्चन। उसने बोला है कि three digit number which are divisible by nine. थोड़ा सा आप बोल सकते हो वर्ड्स प्रॉब्लम वाला क्वेश्चन है, इसने बताया नहीं एपी क्या, आपको बनानी है। इसने बोला है कि थ्री डिजिट के नंबर जो नाइन से सेवन से डिविजिबल। अब देखो 91 या 98, 98 सेवन से डिविजिबल होता है कंप्लीट, और उसका अगला क्या होगा तो वो आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। पहला टर्म तो 97 प्लस सेवन कर दो तो 105 होगा जो सेवन से डिविजिबल होगा। अब अगला क्या होगा, सेवन से डिविजिबल, इसमें सेवन ऐड कर दो, अरे यार 105 सेवन ऐड किया तो 112 119 सो ऑन। अब लास्ट टर्म आपको निकालना पड़ेगा ही, जरूरत पड़ेगा ही, क्योंकि आपको ये भी चूज करना है कि नंबर ऑफ टर्म कितने हैं। ठीक है डियर, तो देखो लास्ट टर्म निकालना है तो लास्ट टर्म आप ढूंढो। जैसे मैं सपोज ट्रिपल नाइन में डिवाइड करता हूँ सेवन का, तो रिमाइंडर आता है, देखो सेवन वन जा सेवन है ना, टू बचा, सेवन फोर जा वन, फाइव बचेगा शायद, है ना, तो फाइव यानी नाइन नाइन फोर रहने वाला शायद, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू आएगा, सेवन फोर जा वन जाएगा, ठीक है नाइन नाइन फोर बचेगा। अब, अब इसमें अपने पास दोनों फॉर्मूले, एस एन का formula N by two bracket two A plus N minus one into D. अब बच्चा सो, सोचेगा सर आप ये भी तो फॉर्मूला लगा सकते हो, आपको फर्स्ट टर्म पता है, लास्ट टर्म पता है, ये भी लगा दो, लगा लो, बट मेन दिक्कत आ रही एन नहीं है इसमें, नंबर ऑफ टर्म कितनी है। ठीक है, इसकी तो मेरे को पोजीशन पता है फर्स्ट है, इसकी पोजीशन कौन सी है, तो ये वैसा दोनों का मिला के क्वेश्चन हो गया, सम का भी है और एंथ टर्म का भी। ये एंथ टर्म मान लेता हूँ, तो मतलब A N equal to dear अपन ने मान लिया nine nine four. A N का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D equal to nine nine four. अब बताओ इस ए पी का ए कितना है डियर, ए आपका सर आपने निकाला वन जीरो फाइव, डी कितना है, कॉमन डिफरेंस सेवन है, तो पुट कर दो ना सिंपल सा one zero five plus N minus one into seven equal to nine nine four, N minus one into seven, one zero five minus करा तो फोर्टीन में से फाइव गया तो नाइन, नाइन में से वन गया तो एट और वन, हाँ सेवन एट। अब डिवाइड कर दो एन माइनस वन, सेवन से इसको डिवाइड करोगे तो सेवन वन जा सेवन टू जा सेवन सेवन, तो वन टू सेवन, तो ये टर्म जो आई है वन टू एट आया, एन की वैल्यू आ गई अब आपके पास। अब आप या तो ये फॉर्मूला लगा दो या तो ये, क्योंकि एन मिल चुका है, इसमें ये लगा सकते हो, इसमें कोई ये स्पेशल नहीं है, यहाँ पे पुट करोगे तो भी आएगा, बट यहाँ पे पुट करोगे तो बड़ा जल्दी आ जाएगा। आपको एस एन निकालना, एन कितना है डियर यहाँ पे वन टू एट ना, one two eight will be equal to one two eight upon two, first term one zero five plus nine ninety four. तो इसको कैलकुलेट करके आप आसान से निकाल लेना। इसको आप कैलकुलेट करना, क्या आंसर आता है कमेंट करके ज़रूर बताना है, ठीक है। थोड़ा बच्चों को भी करने देना चाहिए, ठीक है। तो बेटा आपको जो आज पढ़ा है होप आपको समझ में आया होगा, मैंने बड़े अच्छे से आपको आसान से पढ़ाने की ट्राई करी है, ठीक है। तो आपको जो भी चीज़ें की रिक्वायरमेंट है वो चीज़ें देखो पूरी फुलफिल होगी आपकी, ऐसा नहीं है कि आ, मतलब कुछ भी पढ़ा दूंगा, जो आपको ज़रूरत है उससे बहुत हेल्प मिलेगी, है ना। हो सकता है आपने कहीं पढ़ा हुआ है, फिर भी आप पढ़ते हो तो आपको हो सकता है कुछ कुछ चीज़ें नहीं ज़रूर मिलेगी, ठीक है। बाकी और कोई भी आपको डाउट्स हैं किसी भी टॉपिक के रिलेटेड, सब मैथ्स के नहीं अदर सब्जेक्ट के रिलेटेड भी, तो हमारे Telegram Group से जुड़ सकते हो, क्लियर। तो होप आपको आज का लेक्चर पसंद आया होगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, सेम कंटिन्यू रहेगा क्वेश्चन की सीरीज, अब तो क्वेश्चन ही बचे, थ्योरी का पोर्शन मोस्टली कंप्लीट हो गया है, ठीक है। Thank you so much.